Hello Friend, I am Anis from Innovation Classes and आज मैं आपके सामने हूँ कुछ vocab के साथ चलो आज हम कुछ vocabs करते हैं यहाँ पे जिसे हम बहुत ही आसान तरीकों से सिखेंगे यहाँ पे देखते हैं सबसे पहले मेरा word है diligent, परिश्रमी या मेहनती जो लोग hard working होते हैं जो लोग मेहनत करते हैं उसको हम परिश्रमी बोलते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी synonyms दिये गए हैं फर्स्ट देखो तो देखता है laborious, industrious, hard working, indepatigable, sedious, tireless, penstaking, toil, pedantic, meticulous, studious, sedulous अब मैं आपको यह सारे vocab एक एक करके बताने जा रहा हूं इसे ध्यान दे और I hope कि आज आपको यह vocab बहुत ही आसान इसे याद हो जाएगा सबसे पहले देखते हैं word है मेरा diligent, फर्स्ट वर्ड मेरा है diligent, इसमें आप देखो एक keyword है दिल्ली और एक word है gent यानि दिल्ली के agent क्या है दिल्ली के agent दिल्ली के agent जो दिल्ली के agent होते हैं वो काफी मेहनती होते हैं क्योंकि आप उनसे कुछ भी कहों तो वो आपके काम को बहुत ही आसानी से पूरा कर देते हैं इसलिए वो आपके काम के लिए दिल्ली में भटकते रहते हैं तो वो मेहनत करते हैं इसलिए दिल्ली के agent जो क्या होते हैं? मेहनती होते हैं वो diligent होते हैं सेकेंड वर्ट देखते हैं laborious अब आप बताओ laborious हमने labor को देखा फैक्टरीज में काम करते हैं labor अगर labor काम नहीं करे तो उन्हें कोई पैसे नहीं देगा labor को पैसा तभी मिलता है जब वो काम करते हैं और काम करने के कारण वो क्या होते हैं मेह मेहनत के कोई काम नहीं हो सकता इसलिए labor क्या करते हैं labor जो करते हैं काम इसलिए वो कहलाते हैं इसलिए यो लेवोरीयस कहलाते हैं तभी उन्हें पैसा मिलता है अब आप एक वर्ड देखो इंडस्ट्रियस इंडस्ट्री आप इंडस्ट्री के बारे में जानते हैं इंडस्ट्री में होते हैं वर्कर और वो जो काम करते हैं तो इंडस्ट्री में जो काम करने वाले हते हैं वो इंडस्ट्रियस होते हैं जो काम करते हैं तभी उन्हें पैसा मिलता है और तभी उन्हें पैसा मिलता है और तभी वो काम कर पाते हैं तो इंडस्ट्री में काम करने वाले लोगों को बोलते हैं इंडस्ट्रियस वो मेहनत करते हैं तब उन्हें पैसा मिलता है मेहनती होते हैं नेक्स्ट वर्ड देखते हैं, hard working, अब hard working बहुत ही common word है, जो हम काम कठीन तरीके से करें, जो काम अगर कोई भी काम असान नहीं होता, हम काम जो hard working क्या होते हैं, कठीन मेहनत करने वाले होते हैं, hard working परिश्रम्मी कहलाते हैं, मेहनते कहलाते हैं, नेक्स्ट वर्ड है, in the fatigable, अब यहाँ पर आप देखो तो एक वर्ड है, in the fatigable, अब इसमें हम एक keyword देख रहे हैं, यहाँ पर, इससे बोलते हैं, इससे थोरा देर के लिए मान लो, कि यह defeat है, क्या है, defeat है, अब defeat, defeat का मतलब कि हारने वाला, हार मान ले वान जो हार जाए, तो यहाँ पर मै, और इसके पहले in लग गया, जो हारे नहीं, जो कभी रुके नहीं, जो हार ही न मानें, तो बताओ, जो हार कभी नहीं मानेगा, जो हार को सुईकार न करें, ओ, कहीं न कहीं महनती होगा, तभी ऐसा करेगा, इसलिए indipatigable क्या होगा, indipatigable का मतलब होता है महनती, अब next word देखते हैं, assiduous, assiduous, अब यहाँ से आप देखो, इस word को देखो, assiduous, assiduous, इसमें दीख रहा है ass, ass, जिसे हम बोलते हैं, गधा, गधा क्या करता है दीन भर काम करता है तो बताओ अब गधा मेहनती हुआ कि नहीं गधा मेहनती हो गया तो इसे क्या बोलेंगे Aciduous As-C Aciduous जो आस होते हैं मेहनत करने के कारण वो मेहनती होते हैं दीन भर मेहनत करते हैं Next word है Tireless जो कभी ठके ही नहीं टायर टायर मतलब जो हम ठका होना जो कभी टायर ही नहों जो टायर से लेस हो जो टायर लेस हो यानि कि कह सकते हैं वो महनती होते है टायर लेस क्या होते हैं महनती होते है पेंस टेकिंग पेंग क्या होता है पेन का मतलब होता है दर्द दर्द पेन का मतलब होता है दर्द और टेकिंग जो पेन को लेने वाला हो जो दर्द को सहने वाला हो उनिस्टीत रूप से क्या होगा दर्द को सहने वाला महनती होता है वो महनती होता है वो सहसी होता है वो नेक्स्ट वर दिख्टे हैं ट्वाइल आप लोग ट्वाइल पे गए होंगे ट्वाइल ट्वाजा वहाँ पे अपने लोगों को देखा होगा दिन भर गारिया आती है जाती है वो दिन भर महनत करते है इसलिए आप याद रखे ट्वाइल mean tall tall यहाँ पे देखे tall तो जो tall पे काम करने वाले लोग होते है stronger तो इस toil आपको tall के कारण याद हो जाएगा तो आप याद रखे कि toil क्या होता है तो जो tall, tall tax tall plaja, जो वहाँ पे काम करते हैं वो महनती होते हैं नेक्स्ट वर्ड आता है pedantic pedantic पेडांटिक अब यहां देखें पैड अब बताओ जो पैड यानि पैर जो अपने पैर पे चलके कोई भी डिस्टेंस तूरी कर दूरी तै करें उसे क्या बोलेंगे उसे मेहनती ही तो बोलेंगे पेडांटिक क्या होता है जो अपने पैरों से चलके दूरी तै कर ले जो अपने पैरों से बहुत दूर दूर तक चला जाया उसे हम बोलते हैं पेडांटिक बोलते हैं उसे हम पेडांटिक बोलते हैं क्योंकि वो मेहनती होते हैं मेटिकुलस, आप लोग गाओं में देखे होंगे, माटी के कलस देखे होंगे, आप याद रखो माटी के कलस, तो माटी के कलस जो बनाने वाले होते हैं, वो दीन भर मेहनत करते हैं, तब भी उन्हें पैसे अच्छे से नहीं मिलते, पर वो तो मेहनती होते हैं, वो मेटिकुल होते हैं माठी के कलस बनाने वाले क्या होते हैं मेहनती होते हैं नेक्स्ट वर्ड इस्टरडियस अब जो बच्चा जो बच्चा अपना इस्टरडी जो बच्चा अपना इस्टरडी इस्टरडी मल लगा के करें ध्यान पुर्वक करें वो क्या कहलाएगा मेहनती ही तो कहलाए नेक्स्ट वर्ड है सेडूलेस सेडूलेस अब हम एक बात आता है यहां पर एक वर्ड है सेडूल ऐसे तो यह कोई वर्ड नहीं है बट सेडूल सेडूल एक हम सोचते हैं सेडूल किसी चीज का सीडूल बना होता है अगर उस सीडूल को कोई पालन करता है तो पालन करने वाला इस चीत अपने समय का पाबंध होता है, उसके लिए वो कहीं न कहीं मेहनत करता है, इसलिए वो कहलाता है, सेडुलेस कहलाता है, सेड्ली को फॉलो करने वाला सेडुलेस मेहनती होता है, तो फिर से एक वार revise कर लेते हैं वर्ड को, diligent, दिली के agent, महनती होते हैं, laborious, labor जब काम करते हैं तो उनको पैसे मिलता है, labor महनती होते हैं, industrious, industry में काम करने वाले लोग महनती होते हैं, और इसी के कारण उसे industry में पैसा मिलता है, उनके महनत के लिए पैसा मिलता है, वो महनती ह होते हैं hard working common word है सब लोग जानते हैं next word है infatigable infatigable का मतलब होता है infatigable का मतलब होता है मेहनती जो कभी defeat नहों जो कभी अपनी हार ना माने वो क्या होता है वो मेहनती होता है ончinous ass दीन भर काम करते हैं इसलिए हो मेहनती होते हैं tireless जो कभी tire ही नहों ओ मेहनती होते हैं pants taking जो दर्द को सहे ओ पर statement कहले हैं ओ पर Тоil जो तॉल पे दीन भर काम करते हैं वो लोग twil होते हैं वो लग मेहनती होते हैं पेडांटिक, जो लंबे-लंबे डिस्टेंस को अपने पैर से ताय कर ले, वो पेडांटिक होते हैं, वो महनती होते हैं, मैटुकुलस, माटी के कलर्स, जो माटी के कलर्स बनाने वाले होते हैं, वो महनती होते हैं, स्टेडियस, जो अपनी स्टेडी को बहुत ही ध्यान पुर I hope कि आपको ये सारी चीजे, ये सारी वर्ड आपको याद हो गए होंगे, और यहाँ पे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया, तो प्लीज शेयर करें और सब्सक्राइब करें, थैंक यू सो मच्च.